संकल्प सामाजिक संगठन के माध्यम से उत्तरी nagpur में गरीबों के लिए दो क्वारंटाइन केंद्र शुरू किए गए हैं। वहीं अब गुरुनानक भवन, गुरुनानकपुरा, अशोकनगर में तीसरा क्वारंटाइन केंद्र शुरू किया गया है। यहाँ निःशुल्क भोजन भी उपलब्ध कराया जाता है। पिछले कुछ दिनों से corona का प्रकोप बढ़ रहा है। उत्तरी nagpur में गरीब और मध्यम वर्ग घर में अलगाव में नहीं रह सकता। संकल्प समाज संस्थान के निदेशक और महाराष्ट्र प्रदेश युवा कांग्रेस के उपाध्यक्ष कुणाल राउत ने एक समाधान खोजने के लिए एक संगरोध केंद्र स्थापित करने की पहल की। कपिल नगर बुद्ध विहार और इस्लामिक कल्चरल सेंटर आशीनगर में संगरोध केंद्र शुरू किए गए थे। अब एक तीसरा संगरोध केंद्र जोड़ा गया है। यह गंभीर रूप से बीमार रोगियों को समायोजित नहीं करेगा। केवल कोरोनर्स जो निरीक्षण के बाद अलगाव में रह सकते हैं, उन्हें इस संगरोध केंद्र में रखा जाएगा। उनके भोजन की व्यवस्था संकल्प सामाजिक संगठन द्वारा की गई है। इन तीन संगरोध केंद्रों में लगभग 100 मरीज को रखा जाएगा। उनकी स्थिति का ख्याल रखने के लिए डॉक्टर, नर्स और पैरामेडिक्स नियुक्त किए गए हैं। संकल्प सामाजिक संगठन के लिए संगरोध केंद्र की अवधारणा पर बोलते हुए संकल्प सामाजिक संगठन के निदेशक कुणाल राउत ने कहा कि संगरोध केंद्र एक सामाजिक प्रतिबद्धता से बाहर शुरू किया गया है। कई को घर से अलग होकर रहना पड़ता है, लेकिन क्योंकि घर छोटे हैं, मरीजों के लिए अलग से रहना संभव नहीं है। इससे घर के अन्य लोगों को corona संक्रमण होने का खतरा है। सामाजिक संगठन ने दूसरों को इससे सुरक्षित रखने के लिए संगरोध केंद्र शुरू करने का फैसला किया है। उत्तर nagpur में ऐसे तीन केंद्र स्थापित किए गए हैं। इसमें गरीब और मध्यम वर्ग के कोरोनर्स शामिल होने चाहिए, जिसके घर में पर्याप्त जगह है, उन्हें अपने घरों में बसाया जाना चाहिए। केंद्र का उद्घाटन आज गुरुनानक भवन में गुरुद्वार के माध्यम से पूजा अर्चना कर किया गया। जसमीत सिंह भाटिया, टिंकू धीर, कलविंदर सिंह, खुशी कंवल सिंह आनंद, सरबजीत सिंह भाटिया, हरदीप सिंह भाटिया, रविंदर सिंह राणा, सतविंदर सिंह, ओमकार सिंह, गुरमीत सिंह सनी, हरवीर सिंह आनंद, अमृतपाल सिंह भाटिया, हरप्रीत सिंह इस अवसर पर मौजूद थे। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसे, BC news nagpur.